नमस्कार, nakshatra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम केतु का कुंडली के छठवें, आठवें और बारहवें भाव में क्या फल होता है इस पर विचार करेंगे। इसके साथ साथ त्रिक भावों में केतु के शुभ और अशुभ फल किस प्रकार से हो सकते हैं, यानी आपकी कुंडली में केतु ग्रह शुभ रिजल्ट देगा अथवा अशुभ रिजल्ट देगा, इस विषय पर चर्चा करेंगे और केतु से संबंधित उपायों को भी आज के वीडियो में शामिल किया गया है। चीज़ों को मैंने स्टेप बाय स्टेप लेने का प्रयास किया है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, त्रिक भावों के अंदर केतु ग्रह के क्या फल होंगे इस पर हम विचार करेंगे, परंतु उसके पूर्व केतु ग्रह को थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, आपकी किसी भी लग्न की कुंडली हो, केतु ग्रह आपकी कुंडली के अंदर अच्छा फल देगा या बुरा फल देगा, ये इस बात पर निर्भर करेगा कि मंगल की स्थिति क्या है। यदि मंगल शुभ होकर आपकी कुंडली में बैठा हुआ है तो ऐसी स्थिति में केतु के सामान्यतः अच्छे रिजल्ट मिलने मिलते हैं। यदि शनि ग्रह शुभ होकर बैठे हैं तो राहु ग्रह के सामान्यतः अच्छे फल मिलते हैं। ये केवल एक बिंदु हुआ, ठीक है। हालांकि इसकी प्लेसमेंट चेक करना अनिवार्य है हमें कि केतु ग्रह कहाँ पर बैठे हुए हैं। इन पर हम एक एक करके हम विचार करेंगे। केतु किसी भी व्यक्ति की अधूरी इच्छाओं का प्रतीक है। केतु बिना सिर वाला धड़ है, ठीक है। तो केतु जिस भाव में बैठेगा उस भाव से संबंधित ललक, प्यास, तड़फ दर्शाता है। यानी जिस भाव में से इसका संबंध होता है या जिस भाव में ये बैठा हुआ होता है उस भाव से संबंधित अधूरी इच्छाओं का घोतक है। ये वैराग्य का कारक है, मोक्ष का कारक है, दिशाहीन है, बात रोग का कारक है, अस्थिरता लाता है। जिस भाव में ये बैठेगा वहां पर ये अस्थिरता पैदा कर देगा, ठीक है। कुंडली के केंद्र के घरों में किस प्रकार से केतु के फल होते हैं इस पर वीडियो बनाया जा चुका है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज के वीडियो में हम मुख्यतः विचार करेंगे कि केतु का छठवें, आठवें और बारहवें भाव में क्या फल होगा। ध्यान रखें, केतु किसी भी भाव में यदि बैठा हुआ हो, वहां पर राशि का अंक यदि आपको नौ लिखा मिले तो समझ लीजिए कि केतु उच्च राशि में बैठा हुआ है और उसके अच्छे फल देखने को मिलते हैं सामान्यतः। यदि केतु किसी भी भाव में बैठा है, वहां पर राशि का अंक यदि तीन लिखा मिले तो समझ लीजिए कि केतु नीच राशि का होकर बैठा हुआ है। केतु कुंडली के दूसरे भाव की बात करें और आठवें भाव की बात करें तो यहाँ पर अति विशिष्ट कारक ग्रह होता है, यानी अच्छा फल सामान्यतः यहाँ पर ये देता है। केतु ग्रह के पास मित्रों तीन दृष्टियां होती हैं, पांचवी, सातवीं और नवी दृष्टि। यानी जिस भाव में बैठेगा वहां से पांचवी, सातवीं और नवी दृष्टि से अलग अलग भावों को ये देख सकता है। आइए अब इसके फलों पर विचार करते हैं। मित्रों, आइए अब विचार करते हैं केतु ग्रह आपकी कुंडली में छठवें, आठवें और बारहवें भाव में किस प्रकार के फल देते हैं। देखिए, कुंडली के छठे भाव की बात करें तो यहाँ से हम रोग का, ऋण का और शत्रुओं का विचार प्रमुख रूप से करते हैं। केतु ग्रह यहाँ पर स्वराशि, मित्र राशि और उच्च राशि के होकर बैठे हुए हैं और मंगल ग्रह भी आपकी कुंडली के अंदर यदि शुभ है तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति एक अच्छा सलाहकार हो सकता है, परोपकारी होता है, लोगों पर दया करने वाला ऐसा व्यक्ति होता है, ज्ञानी होता है। क्यों? क्योंकि केतु का संबंध जो है कुंडली के 12th house से होता है, जहां से मोक्ष का विचार भी करते हैं और केतु मोक्ष के प्रमुख कारक ग्रह हैं। हालांकि हमें गुरु की स्थिति भी देख लेना होगा, क्योंकि गुरु धर्म के एक प्रमुख कारक ग्रह हैं। गुरु भी अच्छे हुए तो ऐसे, और यदि शुभ मंगल होकर बैठे हुए हैं तो फिर केतु ग्रह यहाँ पर आपको अच्छा रिजल्ट देगा। मान लीजिए इसके विपरीत यदि केतु ग्रह नीच राशि के होकर बैठ जाएं या पीड़ित हो जाएं तो फिर क्या होगा? व्यक्ति गुस्सेल स्वभाव वाला हो सकता है, यानी चिढ़ने वाला, ठीक है, बिना कारण के शत्रुता मोल लेना ले लेना दूसरों से, ठीक है, इस प्रकार की दिक्कतें आती हैं। पुत्र के साथ मतभेद हो जाना, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो जाना, इस प्रकार की परेशानियां केतु ग्रह यहाँ पर फिर देते हैं। आइए अब बात करते हैं केतु ग्रह यदि कुंडली के अष्टम भाव में बैठ जाए तो किस प्रकार के फल देखने को मिल सकते हैं। देखिए, कुंडली के अष्टम भाव की बात करें तो ये गूढ़ विषयों का भाव है, रहस्य का भाव है, आयु का भाव है, मृत्यु का भाव है, पैतृक संपत्ति का भाव है। केतु ग्रह जब यहाँ पर शुभ होकर बैठेंगे, स्वराशि, मित्राशि और उच्च राशि के होकर, तो जातक गूढ़ विषयों में रुचि लेता है। आकस्मिक धन लाभ ऐसे केतु व्यक्ति को कराते हैं। व्यक्ति की धर्म कर्म में रुचि रहती है, क्योंकि देखिए नब्बे से ये बारहवां भाव है हालांकि, लेकिन यहाँ से हम रहस्यमय चीज़ों का विचार करते हैं, ठीक है, तो गूढ़ विषयों का यानी वेदों शास्त्रों का विचार भी हम यहीं से करेंगे। तो केतु क्योंकि मोक्ष के कारक हैं और इनकी जो दृष्टि है वो गुरुवत दृष्टि होती है, यानी गुरु के पास जो तीन दृष्टियाँ होती है सेम टू सेम केतु के पास भी होती है, ठीक है। तो धर्म में व्यक्ति की आस्था बनी रहती है, तंत्र मंत्र यंत्र में व्यक्ति रुचि लेता है। अब मान लीजिए कि केतु यहाँ पर अशुभ हो जाए, ठीक है, तब क्या होगा? देखिए, व्यक्ति फिर बुरी चीजों में लग सकता है, यानी कह सकते हैं कि चरित्र का पतन वाली स्थिति आप इसे कह सकते हैं। निंदा का पात्र व्यक्ति बन सकता है, जल्दबाजी में निर्णय करने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। धन की प्रकृति की बात करें तो अस्थिर बनी रह सकती है, फिर पैतृक संपत्ति में परेशानी आ सकती है और व्यक्ति से जल्दबाजी करवाता है ये केतु। तो हमें यही रखना है कि यदि केतु कुंडली के अष्टम भाव में है तो जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचना है। मित्रों आइए विचार करते हैं केतु ग्रह यदि कुंडली के बारहवें भाव में बैठ जाए तब किस प्रकार के फल हो सकते हैं। देखिए, कुंडली के 12th house की बात करें तो यहाँ से हम प्रमुख रूप से खर्चों का विचार करते हैं, अस्पताल का विचार करते हैं, विदेशागमन का विचार करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जब केतु शुभ होकर यदि बैठते हैं तो व्यक्ति विदेश यात्राएं करने वाला होता है, मोक्ष का कारक है क्योंकि केतु यहाँ पर और 12th house से मोक्ष का विचार भी करते हैं, तो ऐसा व्यक्ति साधु सन्यासी भी हो सकता है, यानी साधु सन्यासी ना भी हो तो साधु सन्यासी वाले गुण व्यक्ति के अंदर हो सकते हैं, बशर्ते गुरु ग्रह भी यहाँ पर गुरु ग्रह किसी शुभ भावों में शुभ होकर बैठे हुए हैं तब, ठीक है। और केतु यहाँ पर क्योंकि सन मोक्ष के कारक हैं तो केतु जब यहाँ पर बैठेंगे तो ये प्रवृत्ति व्यक्ति के अंदर आ जाती है इस प्रकार की। भौतिक सुख ऐसे व्यक्ति को भरपूर मात्रा में मिलता है और व्यवस्थित ढंग से व्यक्ति खर्च करने वाला होता है, यानी धर्म कर्म में व्यक्ति खर्च करता है। अब मान लीजिए कि यही केतु यहाँ पर अशुभ हो जाए तब क्या हो सकता है? देखिए, ऐसी स्थिति में फिर मानसिक अस्थिरता बनी रह सकती है, व्यक्ति व्यर्थ के खर्च करने वाला हो सकता है, मामा मौसी बुआ के साथ सुख में कमी हो सकती है, यानी उनके साथ संबंधों में परेशानी हो सकती है, इस प्रकार की दिक्कतें आती हैं।
मित्रों, केतु के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विचार कर लेते हैं। ध्यान रखें, केतु एक छाया ग्रह जैसा भी हमने जाना, और जिस ग्रह के साथ केतु ग्रह बैठेगा उसके बल में ये वृद्धि कर देता है, उसके बल को बढ़ा देता है, क्योंकि वायु तत्वी ग्रह है। अब शुभ ग्रह के साथ बैठा है तो शुभत्व में वृद्धि होगी, यदि अशुभ ग्रह के साथ बैठा हुआ है तो अशुभता में वृद्धि होती है। ठीक है, अगली बात को समझते हैं। केतु जिस भाव में बैठता है वहां उसका मालिक ग्रह भी उसी भाव के अंदर यदि बैठ जाए तो केतु ग्रह के समानता अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। मान लीजिए कि केतु ग्रह लग्न भाव में ही बैठ गया, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए नौ नंबर का राशि का अंक लिखा है, अब गुरु ग्रह भी मान लीजिए यहीं पर बैठ जाए तो अब इस केतु के बुरे रिजल्ट नहीं मिलेंगे बल्कि अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा केतु कुंडली के दूसरे और आठवें भाव में अति विशिष्ट कारक ग्रह माना जाता है। यहाँ पर सामान्यतः अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं, बशर्ते नीच राशि का नहीं होना चाहिए। और आकस्मिकता भी लाता है, ठीक है। दूसरे और अष्टम भाव के अंदर मान लीजिए अष्टम भाव में बैठा हुआ है तो आकस्मिक धन लाभ करा सकता है, आकस्मिक घटनाएं घट सकती हैं। अब घटनाएं चाहे अच्छी भी हो सकती हैं बुरी भी हो सकती हैं। देखिए, नीच राशि का होकर यदि बैठा है तो दुर्घटनाएं भी घट सकती हैं और आकस्मिक लाभ भी करा सकता है यदि उच्च राशि का होकर या मित्र राशि का होकर यदि बैठा हुआ है तब। इसके अलावा मंगल की स्थिति देख लीजिए, मंगल यदि कुंडली में शुभ होकर बैठा हुआ है तो केतु के समानता अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, और यदि मंगल अशुभ हुआ तो केतु के समानता बुरे रिजल्ट मिलते हैं, ठीक है। केतु ग्रह जहां पर भी बैठा है वहां पर राशि अंक यदि आपको आठ लिखा मिल जाए तो समझ लीजिए वृश्चिक राशि में बैठा हुआ है। वृश्चिक राशि में बैठा हुआ केतु अच्छे रिजल्ट समानता देता है, हालांकि मंगल की स्थिति चेक करना जरूरी हो जाता है। केतु ग्रह कुंडली के तीसरे भाव में, पांचवें भाव में, छठे भाव में और नब्बे भाव में और बारहवें भाव में, यहाँ पर केतु के समानता अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं, केवल नीच राशि का नहीं होना चाहिए। और यदि मान लीजिए मंगल ग्रह के साथ ही ये बैठ जाए केतु, तो मंगल के बल को ये कई गुना बढ़ा देगा, क्योंकि मंगल के ऊपर ही निर्भर करेगा कि मंगल यदि शुभ है तो केतु के रिजल्ट सामान्यतः व्यक्ति को शुभ ही देखने को मिलते हैं। परंतु एक बात का हमें ध्यान रखना है कि केतु जो है वो अनिश्चितता लाता है जीवन काल के दौरान, ठीक है। यानी कह सकते हैं कि व्यक्ति की एक इच्छा पूरी होती तो दूसरी इच्छा तुरंत जन्म ले लेती है, यानी कुछ ना कुछ कमी जीवन काल में व्यक्ति के बनी रहती है। मान लीजिए कि आपकी कुंडली के अंदर केतु शुभ रिजल्ट ना दे रहा हो, तब आप कुछ उपाय कर सकते हैं। देखिए, इसके लिए एक मंत्र है, ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम सह केतवे नमः। ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम सह केतवे नमः। इस मंत्र का जब आप करें तो केतु से संबंधित बुरे प्रभाव में कमी देखने को मिलती है। इसके अलावा केतु का जो एकाक्षरी मंत्र है वह ओम केम केतवे नमः। इस मंत्र का जब भी आप कर सकते हैं, केतु यदि बुरे प्रभाव दे रहा हो तब तो केतु के बुरे प्रभावों में कमी आ जाती है। गुरु को बल देने से भी केतु के बुरे प्रभावों में कमी देखने को मिलती है। केसर का तिलक लगाने से, गणेश जी की आराधना करने से, मंदिर जाने से केतु ग्रह अपने बुरे प्रभाव समानता नहीं देता। मित्रों, वीडियो ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।